आलिया भट्ट से शादी करने के बाद भी रणबीर कपूर के जहन से दीपिका पादुकोण नहीं निकल पा रही हैं। रणबीर ने खुलेआम दीपिका की ऐसी तारीफ कर डाली है जिसे सुनकर आलिया भट्ट जल भुन जाएंगी। रणबीर ने दीपिका की एक्टिंग को बेमिसाल बता दिया है। ब्रुट इंडिया से बात करते हुए रणबीर ने फिल्म तमाशा के गाने अगर तुम साथ हो के उस सीन को याद किया जिसमें दीपिका और रणबीर एक टेबल पर सिर टिकाए हुए नजर आए थे। इस बारे में बात करते हुए रणबीर ने कहा कि ये सीन सिर्फ दीपिका की शानदार परफॉर्मेंस की वजह से यादगार बन गया। रणबीर कपूर ने इस सीन पर बात करते हुए कहा, मुझे लगता है कि जिस तरह से दीपिका ने इसे किया, यानी टेबल पर जो कुछ भी उन्होंने किया उसमें उन्होंने जान डाल दी थी, क्योंकि वो सब कुछ रियल था। उन्होंने वास्तव में दर्द महसूस किया था और उसकी वजह से गाना हिट हुआ। इसके बाद दीपिका पादुकोण के साथ अपने काम के एक्सपीरियंस को शेयर करते हुए रणबीर ने कहा, दीपिका के साथ काम करने में मेरा हमेशा से ही अच्छा समय रहा है, क्योंकि हमने साथ में ही फिल्में करने की शुरुआत की थी। अब वो एक्ट्रेस के रूप में इतनी बड़ी हो गई हैं। हमने बचना ऐ हसीनों में एक साथ काम किया और फिर ये जवानी है दीवानी में काम किया। मैं किसी एक्टर की ग्रोथ से इतना हैरान नहीं हुआ जितना कि मुझे दीपिका ने किया है। मैं दीपिका को बहुत करीब से जानता हूं, इसलिए मैं उनसे प्रभावित हुआ हूं। और जब हम तमाशा करने पहुंचे थे तो वो एक दिग्गज के रूप में उभरी और उस दौरान उन्होंने मुझे अपने हर शॉट और अपने हर एक्ट से हैरान कर दिया। रणबीर ने इस इंटरव्यू में दीपिका को लेकर जो भी बातें बोली हैं वो काफ़ी हैरान कर देने वाली हैं। ये बात सब जानते हैं कि रणबीर और दीपिका एक दूसरे से बेपनाह प्यार करते थे। दीपिका रणबीर को लेकर इतना सीरियस थी कि उन्होंने रणबीर के नाम का टैटू अपने बैग पर बनवा लिया था, लेकिन आशिक मिजाज रणबीर ने कटरीना के लिए दीपिका को चीट किया। इस वजह से दीपिका बुरी तरह टूट गई थी। उन्होंने एक इंटरव्यू में खुलेआम रणबीर का नाम लिए बिना उन पर धोखा देने का आरोप लगाया था। दीपिका ने कहा था कि उन्होंने रणबीर को रंगे हाथों चीट करते हुए पकड़ा। फिलहाल तो दीपिका और रणबीर की शादी हो चुकी है, लेकिन लगता है कि रणबीर के दिल और दिमाग पर दीपिका का बहुत गहरा असर है, वरना रणबीर कभी किसी की इतनी तारीफ नहीं करते हैं। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।